ये जो वीडियो है इसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि आपका जो फॉर्म आपने बनाया है उस पर टाइम लिमिट कैसे लगाई जाए, ठीक है। तो उसके लिए आपको एक थर्ड पार्टी ऐप होती है फॉर्म लिमिटर, वो इंस्टॉल करना पड़ेगा गूगल फॉर्म पे जाके। तो सबसे पहले हम हमारा गूगल फॉर्म ओपन करते हैं। मैं क्रोम पे गया और मैंने वहाँ डॉक्स डॉट गूगल से मैंने मेरा फॉर्म ओपन कर रखा है, ठीक है। वहाँ पे जाके मैं ब्लैंक क्विज सेलेक्ट करता हूँ। मैं एक बार इसको बैक ले लेता हूँ, थोड़ा नेटवर्क स्लो है आज मेरा। तो हाँ, ये मेरे आ गई ब्लैंक क्विज। मैंने ब्लैंक क्विज सेलेक्ट किया। ऑल्दो मैंने फॉर्म लिमिटर ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, बट मैं आपको सारे स्टेप्स बताऊंगा कि कैसे फॉर्म लिमिटर डाउनलोड करना है, कैसे हमें वहाँ पे लिमिटेशन सेट करनी है। फॉर्म लिमिटर डाउनलोड करने के लिए आपने अपना गूगल फॉर्म खोला और गूगल फॉर्म खोल के ब्लैंक क्विज सेलेक्ट किया। अगर ब्लैंक क्विज वहाँ से नहीं लिया तो आप सेटिंग्स में से जाके भी ऑप्शंस आता है क्विज का, आप वहाँ से ले सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमने क्विज बना रखा है तो ये ऑप्शन सारे सेलेक्टेड आ रहे हैं, अदरवाइज़ आपको यहाँ से इनको सेलेक्ट करना पड़ता, ठीक है। अब फॉर्म लिमिटर लेने के लिए जो ये आपका ईमेल आईडी का आपका आइकन दिख रहा है, आपके नेम के इनिशियल दिख रहा है, as well as send button जो है, इनके बीच में थ्री डॉट्स बने हुए आ रहे हैं। When you click on these three dots, आपको नीचे से सेकंड लास्ट ऑप्शन दिखेगा एडॉन्स। एडॉन्स पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ नए फीचर्स खुलेंगे जी स्यूट के। जी स्यूट के अंदर ऑलरेडी ये मेरे इंस्टॉल्ड है, दैट्स वाई यहाँ लिखा हो रहा है इंस्टॉल। आपको ये फॉर्म लिमिटर जो है इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये कुछ आपसे परमिशंस मांगेगा, कुछ एक्सेस करने की, पिक्चर्स वगैरह को और अकाउंट्स वगैरह को, तो आपको उसको अलाउ करना है। एंड फाइनली ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद ये एज ए एड ऑन आपके गूगल अकाउंट पे, जो आपका जीमेल अकाउंट है जिससे आपने इसको लॉगिन किया, उस पर इंस्टॉल हो जाएगा। अब मैं वापस क्विज के ऊपर जाता हूँ, ये ऑलरेडी मेरे इंस्टॉल्ड है तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो जैसे ही मैं फॉर्म बनाऊँगा, हम्म, ये फॉर्म मेरा ओपन हुआ है जिसको मैं क्रिएट कर रहा हूँ क्विज को, तो आप ऊपर यहाँ देख सकते हैं ये एड ऑन इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। When you click on this add on, आपको यहाँ फॉर्म लिमिटर दिखेगा। आप इस फॉर्म लिमिटर को क्लिक कीजिए, ये सेट लिमिट आ गई। Click on this set limit, अभी यहाँ पे ओपन हो जाएगा राइट साइड में ये डायलॉग बॉक्स। इसमें आपको ओपन हो रहा है सेलेक्ट लिमिट किस टाइप की चाहिए आपको, लिमिट टाइप, तो मैंने दे दिया डेट एंड टाइम, ठीक है। डेट एंड टाइम देखे, इसमें लाइक एम एस फॉर्म हम उसमें रेंज देते थे कि कब वो अपीयर होगा और कब तक अपीयर रहेगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको सिर्फ ड्यू डेट देनी कि कब तक ये विजिबल रहेगा। जो टाइम एंड डेट आप देंगे उस टाइम तक ये विजिबल रहेगा, आफ्टरवर्ड्स ये अपने आप एक्सपायर हो जाएगा। तो आप यहाँ जो भी डेट एंड टाइम देंगे वो टाइम दीजिए and then make it save and enable, ठीक है। और उसके बाद आप इसको मिनिमाइज़ कर दीजिए या बंद कर दीजिए, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू.